तो गुर्लोक सल्लू भाई की मूवीज अब उतनी चल क्यों नहीं रही है पहले उनके मूवीज तीन चार सो करोड रुपए तो ऐसे चुप्कियों में कमा के चली जाती थी और उनके मूवीज में हमें टटी ही क्योंना दिखाया जाता हो वो सारे मूवीज बहुत दबा के चलती थी और फैंस लोग भी उनके तारिफ करते थे बट अब ऐसा क्या हो गया कि उनकी मूवीज चल नहीं रही है अगर हम उनके पिछली कुछ मूवीज की बात करें जैसे कि ट्यूब लाइट हो गया रेस तिरी हो गया दबंग तिरी हो गया राध है फिर अंतिम जैसे मूवीज आई थी अंतिम की स्टोरी मुझे थोड़ी बहुत सही लगी थी बट बो भी बहुत बुरी तरह से पिट गई थी ऐसा क्या हो रहा है कि उनकी मूवीज अब पहले जैसे नहीं चल रही है ये सारी मूवीज ना एवरेज कमाई किया है ये 300-400 करोड रुपए कमाने वाली मूवीज नहीं है 1.500-200 करोड में ही ये निपट गई है और इसका बजट भी 100 करोड से उपर था सारे मूवीज का और आपने एक ट्रेंड नोटिस किया हुगा ये जितनी भी मूवीज का नाम मैंने आपको बताया है ये बहुत ही जदा एक awkward story लेके आता है और ये story सल्लू भाई के character के उपर suit नहीं करता है सल्लू भाई आज भी वो पुराने जमाने के एक एंग actor के तरह अपने आपको पेश करते हैं जहापे वो अपने शेट को बटन को खोल देंगे लब story में पढ़ जाएंगे जैसे कि वो वी 30 साल के कोई नौजवान है तो क्या आपको लगता है कि ये जो character है ये सल्लू भाई के उपर suit करता है ऐसे character है सल्मान के उपर अप suit नहीं करते है क्योंकि वो 60 साल का एक गुड़ा हो चुका है तो देखो छोटी मूँ बड़ी बाते कर रहा हूँ सल्मान खान को भी करना चाहिए जहां पर character का जो एज है वो एक particular age पर होना चाहिए जहां पर सल्मान खान के character को इस actor में दिखाया जा सके तो दूसरा reason यह है कि cinema का जो trend है वो बिल्कुल बदल गया है उसमें आप कितने भी बड़े actor क्यों ना हो कितने ही अच्छे actor क्यों ना हो अगर आपके movie में content में दम ना हो तो किसी का बांप में इतना दम नहीं है कि उस movie को चला सके audience अब समझ सुकी है कि content is the main की अगर movie को success होना है तो उसमें देखो acting को करना पड़ेगा ही साथ ही साथ उसके अंदर कुछ thrill कुछ suspense कुछ ऐसा material होना चाहिए जिससी की audience अपने आपको relate कर सके और उसमें बंद के रह जाए यह trend तब से change हुआ है जब से short form की जो videos है वो आने लगी है तिक टॉक यूट्यूब इस तरह के platform ने जो audience का जो एक content consume करने का जो criteria है वो बिलकुल बदल के रख दिया है और उसके बाद जो trend आई थी rap series का उसने audience को बिलकुल खोल के रख दिया है मतलब वो अब समझ चुकी है कि कौन सा content अच्छा है कौन सी movies भेकार है तो हमें क्या देखना है उसको अब पूरा पता है वो इस टाडम के पीछे नहीं भागती है अंदे होके नहीं जाती है सिनिमा घर पे कि मैं इसका ट्रक मूवी लगा है तो मैं इसको देखने जाओंग है तो उसी तरह के movies करो audience आपको प्यार जरूर के लिए और अगर वीडियो अच्छा लगए तो अपने भाई को सब्सक्राइब जरूर करना बहुत ज़्यादा महनत लग रहा है आज का लिए वीडियो बनाने में एडिट करने में तो उतना तो करी सेकते अपने भाई के लि लिए